Salman Khan की इंटरोगेशन होगी क्या इस केस के अंदर? Karan Johar की होगी? कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया खुलेआम। ड्राइव के कॉन्ट्रैक्ट में लिखा थिएटर पर रिलीज होगी, खुलेआम कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया। पकड़ो उस कॉन्ट्रैक्ट को, उसके अंदर लिखा ये, और किसके दबाव में उसको नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया इसकी जानकारी देनी पड़ेगी। देखिए, Sanjay Leela Bhansali को समन किया गया है, उनको बुलाया गया है, लेकिन Sanjay Leela Bhansali को बुलाया गया है ये Public को दिखाने के लिए किया गया। Sanjay Leela Bhansali का क्या रोल है इसमें? आदित्य चोपड़ा को समन किया गया, अच्छा है, उसके कॉन्ट्रैक्ट हासिल किए गए। सबसे पहले तो Karan Johar का धर्मा प्रोडक्शन का वो कॉन्ट्रैक्ट हासिल करें, जिस कॉन्ट्रैक्ट में ड्राइव Film को लेकर के, ड्राइव Film को लेकर के कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि उसको थिएटर पर रिलीज किया जाएगा, ये कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है। लेकिन Karan Johar ने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया और 1 नवंबर 2019 को उसको रिलीज कर दिया नेटफ्लिक्स पे, क्योंकि उसमें Sushant Singh Rajput की जो हीरोइन है वो जैकलिन फर्नांडिस है, जो कि Salman Khan की गर्लफ्रेंड है। One thing. Second thing is, इसको 2018 में ही रिलीज होना था, लेकिन इसको रिलीज नहीं होने दिया। तो इसके पीछे Salman Khan को सम्मान करना चाहिए और इसके पीछे Karan Johar को सम्मान करना चाहिए, एक बात। दूसरी बात, सुशांत, Sushant Singh Rajput का सूरज पंचोली से झगड़ा हुआ था, तो उस झगड़े के बाद में उस मामले में क्योंकि उनसे झगड़ा हुआ, इस बात के सोर्सेज से रिपोर्ट्स हैं, तो सूरज पंचोली को भी रिपोर्ट करना चाहिए। इससे पहले उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड भी है, डेढ़ साल वो जेल में रहा है जिया खान के मर्डर के मामले में। राबिया खान जो की जिया खान की मदर है, उन्होंने एक प्राइवेट फॉरेंसिक एक्सपर्ट हायर किया था यूके से, और उस हायर करके उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि जो है उस फॉरेंसिक एक्सपर्ट ने ये जानकारी दी है कि जो निशान यहाँ पर बने हैं, होठों पे बने हैं कटने के, और नाक पे जो निशान जिया खान के बने हैं वो निशान दरअसल हाथ से, मतलब ज़बरदस्ती किसी ने बनाए हैं, ऐसा जिया खान का कहना है मर्डर हुआ है। और PM Modi को लेटर लिखा है कि मेरी बेटी को इंसाफ दिलाए, वो मर्डर कहती है उसे खुलेआम। और उन्होंने उसके लिए जो है सूरज पंचोली को जिम्मेवार ठहराया हुआ है। आधे घंटे तक कॉल उनकी जो है जिया खान के साथ लास्ट आधे घंटे तक भी उसके साथ कांटेक्ट में था। और जिस तरह की वहाँ कन्वर्सेशंस है वो बड़ी हेक्टिक और गर्म कन्वर्सेशंस हो रही हैं, उसमें बहुत बड़ी गर्मी वाली है, अगर उनको आप पढ़ोगी, व्हाट्सएप चैट भी उसने राबिया खान ने रख दी है उनके सामने। और दूसरा मामला ये है, क्योंकि मैं ये सारा एंगल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि डिप्रेशन की थ्योरी किसने दी? अभी शिवसेना के जो संजय राउत ने लिखा है सामना के अंदर, और वो पता है इनडायरेक्टली जो है उनको Mumbai पुलिस को ये सिग्नल दे रहे हैं कि ज़्यादा तेज़ ज़्यादा स्मार्ट मत बनो, क्योंकि Mumbai पुलिस इसमें बहुत अच्छा काम कर रही है, मैं मानता हूँ, लेकिन Mumbai पुलिस किसके अंडर में? uddhav thackeray की सरकार है, एनसीपी, एनसीपी के तो दाऊद इब्राहिम की डी कंपनी के साथ संबंध थे। शरद पवार साहब को कह रहा मैं तो दाऊद को भारत लाने के लिए मध्यस्थता कर सकता हूँ, ये शरद पवार ने बयान दिया था। तो उनके रहते हुए हमें ये विश्वास नहीं है कि Mumbai पुलिस इसमें फेयर इन्वेस्टिगेशन कर सकती है, maharashtra पुलिस फेयर इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। हम चाहते हैं कि केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई इस इसको अपने हाथ में ले, क्योंकि जो प्रोड्यूसर है संदीप, जो कि उसके रूम रूममेट था, जो दोस्त था Sushant Singh Rajput को, वो पूरे बॉलीवुड को बचाने की बातें कर रहा है, उसको फ़ोन कौन कर रहे हैं, उनको ये बयान कौन दिलवा रहा है, संजय राउत से फ़ोन करके बयान किसने दिलवाया है? इस मामले में जो अलग अलग ट्वीट आ रहे हैं, जो मुकेश भट्ट का ट्वीट आया है, शेखर कपूर का ट्वीट आया है, ये कौन लोग हैं? ये पूरे बॉलीवुड को बचाने का ठेका किसने ले रखा है? कौन कौन बंदा भला है ये? ये पता लगाना चाहिए। और मैं इसलिए ये बातें कह रहा हूँ क्योंकि अब क्योंकि ये लोग कटघरे में आकर खड़ा हो गए हैं, क्योंकि भारत के अंदर Public का इतना प्रेशर बन गया है, सोशल मीडिया पे इतना प्रेशर खड़ा कर दिया गया है। लेकिन इसी बीच जांच को भटकाने के लिए कुछ लोग ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं। एक उदाहरण मैं आपको देता हूं कि सुशांत सिंह के डेथ का विकीपीडिया और उस पर लिखा है ए आठ बजकर उनसठ मिनट, यानी नौ बजकर एक मिनट पे विकीपीडिया पे ये एडिट किया गया है, उसकी डेथ हो गई, मतलब उसका सुसाइड से डेथ हुई है Sushant Singh Rajput की। तो विकीपीडिया पे जो एडिट हुआ ये है यूटीसी टाइम, यानी कोऑर्डिनेटेड यूनिवर्सल टाइम, वो साढ़े पाँच घंटे पहले का है, वो इंटरनेशनल टाइम है, ग्लोबल टाइम है। उसके अकॉर्डिंग वो इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग ढाई बजे किया गया, उसमें ना जाए। ये जांच को भटकाने की कोशिश है। आप देखिए ये सब चीज़ चल रही है, सोशल मीडिया में बड़े बड़े एक्सपर्ट बैठे हुए हैं, इतने बड़े इन्वेस्टिगेटर समझते हैं अपने आप को, उनको इनको कॉमन सेंस की बात नहीं है, यूटीसी का टाइम है उसके अंदर, तो उसमें जांच भटक रही है। जांच का जो सही दायरा है वो ये है कि जो reya chakrawarti है, reya chakrawarti उसकी दो कंपनियों में डायरेक्टर थी और उसका भाई जो है एक कंपनी में असिस्टेंट डायरेक्टर था, और जो रेंट रेंट पे जो माउंट ब्लैंक सोसाइटी के अंदर उन्होंने अपार्टमेंट लिया हुआ था, उस अपार्टमेंट के एग्रीमेंट के पेपर में reya chakrawarti का नाम है Sushant Singh Rajput के साथ में। और इसके अलावा महेश भट्ट उसको मेंटर थे, किसके? reya chakrawarti के। reya chakrawarti ने खुद कहा मेरे मेंटर महेश भट्ट हैं। और सुहृता दास नाम की एक राइटर है, महेश भट्ट के प्रोडक्शन हाउस में काम करती है, उसने पोस्ट लिखी है चौदह जून को, उस पोस्ट के अंदर लिखा है कि महेश भट्ट उसको बताते थे, मैं उसको reya chakrawarti को, तुम इससे दूर हो जाओ, परवीन बॉबी बन चुका है, मैं ये जो है ये ये गोलियां ले रहा है। लेकिन मैं आपको यहाँ एक बात बता देना चाहता हूँ शरण जी, कि उसके रूम से कोई ड्रग्स की गोलियाँ, नशीली दवाएं नहीं मिली, कोई नशीली दवाएं नहीं लेता था वो, अगर वो डिप्रेशन में होता तो। और दूसरी बात, ये डिप्रेशन की थ्योरी बताने बनाने वाले जो लोग हैं, सुबह जूस पिया उसने, मतलब कोई आदमी अच्छा बहुत बात बहुत अच्छी बात है, मतलब जूस को लेने गया स्पेशल गाड़ी लेकर के और गाड़ी लेकर के जूस लेके आया, वो तो इसलिए पता लग गया लोगों ने जूस लाते हुए देख लिया उसको, नहीं तो उसको भी ये दवा देते। और उसके बाद में जो है वहाँ पर वो उसने सुबह दस बजे वो जूस पिया है। उसके बाद क्या क्या घटनाएं हुई हैं और सर्चिंग पे आ जाओ आप। Sushant Singh Rajput ने अपने आप को ही सर्च कर रहा था विकीपीडिया पे, वो उस मोबाइल से, अपने ही मोबाइल से अपने बारे में आर्टिकल पढ़ रहा था। ये ये किस तरफ इशारा करती हैं ये चीज़ें? ये ये तो इस तरफ इशारा करती है, मोबाइल भी पता नहीं किसके हाथ में था, उसके खुद के हाथ में था, मतलब अपने आप को उसने आज तक देखा नहीं था कि मेरा विकीपीडिया है यहाँ पर, मैं मैं अपने बारे में ही जानकारी निकाल रहा हूँ अपने बारे में, ये ये चीज़ भी सामने आ रही है। तो इंटेरोगेशन जो Mumbai पुलिस कर रही है उसमें हमें ये यकीन नहीं है, क्योंकि मैं सिरिन जी खुद एक जो है एक लाइव भुक्तभोगी हूँ। मैंने डेढ़ साल पहले Mumbai पुलिस को तनुश्री दत्ता की एफआईआर की कॉपी लॉन्च की हुई है मैंने आरटीआई के थ्रू, और मेरी एक हफ्ते पहले अभी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से Mumbai के सूचना आयोग में सुनवाई हुई है। वहाँ सूचना आयोग के कमिश्नर ने मेरी सुनवाई की है Mumbai पुलिस के अगेंस्ट में। Mumbai पुलिस इस मामले में पूरी जो है मजबूत पड़ी हुई है, मुझे आरटीआई की कॉपी नहीं देना चाहती है एफआईआर की, जबकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश ये कहता है कि एफआईआर की कॉपी 24 घंटे के अंदर आपको वेबसाइट पर डालनी पड़ेगी। लेकिन अगर विशेष मामला है या कोई सेंसिटिव मैटर है उसमें एग्जेम्पशन जरूर दी गई, लेकिन क्योंकि केस क्लोज हो चुका है, 2008 का वो केस क्लोज हो, तो अभी भी वो क्या सख्ती लगाए हुए हैं? मैं तो इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं तो Mumbai पुलिस के साथ में डेढ़ साल से मेरे कम्युनिकेशन चल रहा है, मेल पे कम्युनिकेशन पड़ी है मेरे साथ Mumbai पुलिस के। तो ये चीज़ मैं समझता हूँ, लेकिन फिलहाल तो Mumbai पुलिस बहुत अच्छा काम कर रही है, सम्मान कर रही है, लेकिन एक गलती यहाँ हो रही है, Salman Khan को सम्मान करने की हिम्मत है क्या Mumbai पुलिस? मैं uddhav thackeray से पूछता हूँ आपके माध्यम से, uddhav thackeray से पूछता हूँ, एनसीपी के शरद पवार से पूछता हूँ, Salman Khan की इंटेरोगेशन होगी क्या इस केस के अंदर? Karan Johar की होगी? कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया खुलेआम, ड्राइव के कॉन्ट्रैक्ट में लिखा थिएटर पर रिलीज होगी, खुलेआम कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया, पकड़ो उस कॉन्ट्रैक्ट को, उसके अंदर लिखा ये, और किसके दबाव में उसको नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया, इसकी जानकारी देनी पड़ेगी। दूसरा मामला ये है शेरिन जी कि ये जो सारी चीज़ें हो रही हैं, इस पूरे कॉन्स्पिरेसी जो चली है, अब देखिए सोशल मीडिया पे देखिए, जिस दिन उसकी डेथ हुई उस दिन से लेके अब तक सोशल मीडिया पे इतने सारे चैनल चले हुए हैं, यूट्यूब चैनल हैं अलग अलग, डिप्रेशन था, गोलियां लेता था, ये करता था, वो करता था, पता नहीं है यहाँ से यहाँ तक का भी उनको थोड़ा बहुत भी उन्होंने माइंड लगाना नहीं, सुन लिया मीडिया की खबरें सुन करके चला दिया उस चीज़ को। श्रीदेवी के मामले में क्या हुआ, सुब्रमण्यम स्वामी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि मर्डर हुआ ये, पहले कार्डियक अरेस्ट बताया उसको, उसके बाद में उसको बता रहे हैं कि बाथटब में डूबने से मर गई वो, और उसके कॉज ऑफ डेथ के सामने लिखा है एक्सीडेंटल ड्राउनिंग, यानी डॉक्टर ने लिख दिया एक्सीडेंटली गिर गई। अच्छा तुम्हें पता है डॉक्टर वहीं मौजूद था, उसे पता गया अपने आप गिर गई है, डॉक्टर ने कैसे लिख दिया इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इस बात को? ये देख लीजिए इसको, यूएई की गवर्नमेंट के दबाव में ये सारा काम किया गया है। और मैं ये पहले भी जिक्र किया, आज फिर से मैं ये बात कहता हूँ कि दुबई के अंडरवर्ल्ड का पैसा Mumbai की फिल्मों में लगता है, और दुबई के अंडरवर्ल्ड बहुत सफाई से काम करते हैं, और उन लोगों का जो है यहाँ पर बहुत बड़ा नेटवर्क है, और उनके दबाव में पता नहीं कैसी कैसी चीज़ें वहाँ पे होती है। वहाँ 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 ड्रग्स की पार्टियाँ होती हैं। बॉलीवुड के अंदर पिछले साल Karan Johar की party में विक्की कौशल वगैरह वगैरह ड्रग्स लिए हुए थे, उस पर मनिंदरजीत सिंह सिरसा ने एफ I R करवाई थी इस मामले पर। ड्रग्स की पार्टियाँ होती हैं, नशीली दवाओं की पार्टियाँ होती हैं, और ये क्या है, ड्रग्स के डीलर दाऊद इब्राहिम की डी कंपनी ड्रग्स का बहुत बड़ा कारोबार करती है, विक्की गोस्वामी ममता कुलकर्णी के हस्बैंड वो बहुत बड़ा कारोबार करते हैं। और इसके अलावा वहाँ पे जो है कास्टिंग काउच के बहुत सारे केसेस हैं, वहाँ पे कितने मीटू के केस सामने आए थे, लेकिन मीटू के बहुत सारे फेक केसेस थे उसमें, असली केस तो सामने ही नहीं आ रहे। और इसके अलावा बॉलीवुड के अंदर जो है black money, money laundering, money laundering कहते हैं ब्लैक मनी को व्हाइट करना, व्हाइट मनी को ब्लैक करना, और व्हाइट और ब्लैक को ये आरटीजीएस के थ्रू यानी कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के थ्रू होता है, क्योंकि दुबई में कोई टैक्स नहीं है। और वहाँ पे जो है अगर आप दुबई के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो आपकी फ़ायदे की इन्वेस्टमेंट रहती है। और ब्लैक मनी भारत का तैंतालीस परसेंट ब्लैक मनी दुबई के रास्ते बाहर लगा है, उसके सारे दुबई के कनेक्शंस की जाँच क्यों नहीं की जा रही, इसकी जाँच की जानी चाहिए।
दूसरी तरफ जिस तरह के आपने कहा कि इन लोगों से भी पूछताछ होनी चाहिए, तो इसमें महेश भट्ट का नाम भी आ रहा है। महेश भट्ट की, महेश भट्ट ने जिस तरीके से आपने कहा कि किस तरीके से वो reya chakrawarti को गाइड करते थे, तो अब महेश भट्ट की ही Movie आ रही है अपनी बेटियों को लेकर सड़क टू, तो किस तरह क्या एक संदेश देना चाहोगे देश की जनता को?
सड़क टू के अंदर एक सॉन्ग था कि तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है, तो वो ये सड़क टू है मैं मानता हूँ।
वो सड़क थी, सड़क टू है सर।
तो महेश भट्ट ने पूजा भट्ट को लॉन्च किया, अभी आलिया भट्ट को तो Karan Johar ने लॉन्च कर दिया, क्योंकि Karan Johar ने तो ठेका ले रखा है, जितने भी नए बच्चे हैं ना या बॉलीवुड के अंदर, जब किस पेट में बच्चा होता ना, Karan Johar कहता जा वादा है, पेट का पेट का बच्चा है, बीस साल बाद मैं लॉन्च करूँगा, उसने ठेका ले रखा नए बच्चों को। तो वो तो कोई अवतार पैदा हुआ है Karan Johar तो बॉलीवुड वालों के लिए कि जिसके भी बच्चे हैं। अच्छा अच्छा उसी बात पे आते हैं। महेश भट्ट ने दोनों बेटियों को लेने की अपने प्रोडक्शन हाउस में वो उनसे Film बनाना चाहता है। तो महेश भट्ट ज़रा एक बात बताए, महेश भट्ट का पूरा लाइफ संदिग्ध है। महेश भट्ट की की जो पूरा परिवार है, उसके भतीजे Rahul भट्ट जो थे वो ट्वेंटी सिक्स इलेवन के हमलों में उसको जो है शामिल पाए गए थे। एक नाम किसने लिया है? रिचर्ड कोलमैन हेडली। एफबीआई ने इंटरोगेशन किया उससे, कहाँ? यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर। और महेश भट्ट जैसा आदमी अपनी बेटियों को, वो तो पहले से एस्टेब्लिश है आलिया भट्ट, उसको तू क्या करेगा भाई साहब, क्या करोगे आप? पहले से एस्टेब्लिश एक्टर है, वो का क्या है कि उसके प्रोडक्शन हाउस में कोई जाना नहीं चाहता, कोई अपनी बेटी को महेश भट्ट को ऑडिशन देने के लिए भेजना नहीं चाहता। उसके बारे में हर आदमी को पता है महेश भट्ट के बारे में किस तरह का। आप देखो reya chakrawarti के साथ उसके सारे फोटो आए पड़े हैं, उसका उसका वो कवर मैगजीन पे महेश भट्ट के साथ में पूजा भट्ट का फोटो है, उसे हम बताना नहीं चाहते। ये बहुत ही मतलब जो है एक शर्मनाक हरकत है जो उसने की थी, और उसके बाद आके बयान भी दे रहा है। कोई आज तक इंटरोगेशन ही नहीं करता हो इस मामले पे, कोई किसी पत्रकार की हिम्मत नहीं है उससे ये पूछ ले भाई ये क्या था, ये बताएगा जरा तू। ये, ये, ये क्रिमिनल ऑफेंस है, भारत के संविधान में लिखा है कि जो है किसी भी क्लोज रिलेशन में किसी प्रकार का संबंध रखना ये क्रिमिनल ऑफेंस होता है, ये क्रिमिनल एक्टिविटी थी जो उसने की है। और रही बात महेश भट्ट की, हमने ठीक है उस पर महेश भट्ट पे हम इतना ज़्यादा वो नहीं करना चाहते क्योंकि उसके कर्मों की सज़ा तो भगवान देगा।
मूवीज़ की बात करते हैं, Sushant Singh Rajput की Movie आ रही है दिल बेचारा, जिसे फैंस ने भी कहा कि उस Movie को बड़े पर्दे पर रिलीज़ करना चाहिए, पर उसके बावजूद भी वो पिक्चर ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो रही है, सुशांत की लास्ट पिक्चर, और सड़क टू जैसी Movie बड़े पर्दे पर रिलीज़ होने की बात करी जा रही है, तो इसके लिए क्या कहना चाहोगे? क्या एक जनता को संदेश देना चाहोगे कि जिस तरीके से अपने बच्चों को लॉन्च करने की जो स्कीमें चला रहे हैं उस Film को क्या एक संदेश देना चाहोगे देश की जनता के लिए?
देखिए ऐसा है कि इस दिल के टुकड़े हज़ार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा। वहाँ पर नेपोटिज्म का इतना ज़बरदस्त खेल है क्योंकि फिल्में फाइनेंस पे चलती हैं और फाइनेंसर कौन है? दुबई के अंडरवर्ल्ड के लोग फाइनेंसर हैं। और साथ जो बड़े प्रोडक्शन हाउस हैं जिनमें Karan Johar का धर्मा प्रोडक्शन, तो ये जो महेश भट्ट का प्रोडक्शन हाउस है, डिस्ट्रीब्यूटर्स जो हैं किसकी मूवीज़ को ले रहे हैं, किसकी मूवीज़ को उठा रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, ब्लैक मनी लगा है बॉलीवुड के अंदर, इसलिए ये सारे खेल हो रहे हैं। उसकी Movie को जो है, जो छोटे प्रोडक्शन हाउस है ना, उनको तो डिस्ट्रीब्यूटर्स स्क्रीन ही नहीं देते हैं। रमैया वस्तावैया नाम की एक Movie थी, अच्छी खासी चल रही थी, उतार के फेंक दी उससे स्क्रीन से। टूटी फटी Movie होती है ना इनकी, उन वो भी जो है कई कई हफ्ते तक लगी रहती है और उनको उठा के फेंक देते हैं छोटे मोटे बैनर की मूवीज़ को। तो क्यों?
सारा खेल डिस्ट्रीब्यूटर्स का है, डिस्ट्रीब्यूटर्स इनके कंट्रोल में है, पूरा पूरा नेक्सस बना रखा है, कंट्रोलिंग दुबई से लेकर के और वहाँ तक पूरा तैयारी कर रखी है। इन्होंने का जो है मनी लॉन्ड्रिंग के इनके अकाउंटों की जांच होनी चाहिए कि दुबई से कितने पैसे आ रहे हैं, ये बताएं कराची से कितने आए हैं। यहाँ तो सुब्रमण्यम स्वामी जैसे लोग हैं, हिंदुस्तान में खुलेआम कह दिया कि पी के Film के अंदर I S I का पैसा लगा हुआ है, और उन्होंने खुलेआम कहा है कि ये जो Movie आ रही है तो तरह तरीके की Movie आती है, हिंदुस्तान को ही उसमें वो दिखा दिया जाता है विलेन करके। कमाल की बात है, भारत में भारत ही विलेन है, ये कमाल की बात है। ये कहाँ हो रहा है? ये बॉलीवुड के अंदर हो रहा है। तो बॉलीवुड जो है ये क्या है कि एक ऐसा हब बन चुका है जहाँ पे prostitution, drugs and these casting couch has become the part of same network, I must tell you. और क्रिकेट भी इसमें शामिल है, लेकिन वो है टॉपिक नहीं है सिरन जी, किसी दिन बताएंगे उसको कि आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है और इनके ऐसे क्लोज रिलेशंस हैं, क्रिकेटर्स हुए, ये बिजनेसमैन हुए, अवार्ड फंक्शंस।
सब बात हमारी कॉन्सेंट्रेट करते हैं Sushant Singh Rajput पे, इस पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं, Film को लेकर बात करते
हाँ हाँ जी हाँ, नहीं बिल्कुल उसी बात है, इसीलिए मैंने पहले ही कहा कि उसमें हम जाना नहीं चाहते क्योंकि ब्लैक मनी उधर भी है, यहाँ के की हम बात कर रहे हैं और वो ब्लैक मनी अपना खेल दिखा रहा है। क्योंकि जब गंदगी से पैसा आता है ना तो उसमें किसी के इमोशंस नहीं देखे जाते, उसमें तो जो है क्राइम की दुनिया होती है और क्राइम की दुनिया वही खेल करके दिखाती है जो अब हो रहा है। क्योंकि वहाँ जो सरकार है ना, एनसीपी और Congress की सरकार में, उन्हें पता है दुबई में बैठे हुए लोगों को, और इनको भी पता है जो प्रोडक्शन हाउस हैं कि अभी तो तुम्हारा कुछ होने वाला ही नहीं है, अब कौन, अब कौन करेगा तुम्हारी इंटरोगेशन? इंटरोगेशन तुम्हारे हाथ में है। Mumbai वो जो है वो कानून को जेब में लिए घूमते हैं वहाँ पे।
हैं। ये जो बॉलीवुड के लोग हैं जो अपने आप को स्टार हो या फिर डायरेक्टर होने के बावजूद भी अपने आप को भाग्य विधाता जो बन के बैठे हैं, जो मूवीज़ को अपनी को बड़े पर्दे पर रिलीज़ कर रहे हैं, लोगों ने इस बार ठान ली है कि ऐसे नेपो किड्स या फिर जो ऐसे गैंग चलाते हैं बॉलीवुड के अंदर, उन लोगों की Film का बहिष्कार करना है। तो क्या एक संदेश देना चाहोगे कि Sushant Singh Rajput की Film जिसे ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर डाला जा रहा है, उसे रिलीज़ किया जा रहा है ओ टी टी पे, और जो कि फैंस ने कई बार मांग की है कि ओ टी टी पे ना की जाए, कोरोना वायरस के बाद अगर एक महीने बाद भी पिक्चर रिलीज़ होती है तो हम वहाँ पे देखने के लिए भी तैयार हैं, पर उसके बावजूद भी इतनी जल्दबाजी क्या है कि उसे ओ टी टी पे डाल दिया जा रहा है और सड़क जैसी Movie को बड़े पर्दे पर रिलीज कर रहे हो आप ऐसे टाइम पे?
ओ टी टी होता है over the top, Netflix, Amazon Prime, A L T Balaji वगैरह। दरअसल ये गलत है, उसको थिएटर पर रिलीज़ करना चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी में ये लिखा होगा जब Film साइन की गई। अब तो वो बंदा यहाँ है नहीं दुनिया में, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट का सवाल कौन उठाएगा? साइन तो उसने किए हैं Sushant Singh Rajput ने उस कॉन्ट्रैक्ट में, मैंने और आपने साइन नहीं किए। बिग बॉस का कॉन्ट्रैक्ट होता है, बिग बॉस वालों के साथ में साइन कौन करते हैं? जो कंटेस्टेंट साइन करते हैं। मैंने खुद अपनी आंखों से बिग बॉस के कॉन्ट्रैक्ट देखा है, लेकिन मैं नाम नहीं बताना चाहता मैं किसका देखा है। उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर सब चीज़ें लिखी होती हैं। अभी क्या है, ये सारा कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है, तो मैं तो चाहता हूँ Mumbai पुलिस इस कॉन्ट्रैक्ट को हासिल कर ले। दिल बेचारा का जो कॉन्ट्रैक्ट, उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर देखे ये थिएटर पर रिलीज होगी, क्यों कर रहे हैं उसको? या तो कोई कोर्ट जाए, हाई कोर्ट जाए, वहाँ से भी इंटरोगेशन। मैं कह रहा हूँ हाई कोर्ट को भी, हाई कोर्ट को भी पावर है, वो भी सीबीआई जांच के लिए भारत सरकार को रिकमेंड कर सकता है। जरूरी नहीं है कि maharashtra सरकार ही करे। आपको मैं बताऊं, बहुत सारे सोशल मीडिया पे ना अच्छे खासे एक्सपर्ट आते हैं, वो maharashtra सरकार पे ही सारा थोड़ी तैयारी करके नहीं आते। हाई कोर्ट को पावर है इस मामले में। तो दिल बेचारा थिएटर के अंदर रिलीज होनी चाहिए। और मैं तो कहता हूँ इस देश के लोगों को जो भी उसके फैंस हैं वो बताएँ भैया, ऐसे इंजीनियरिंग करने वाले इतने क्वालिफाइड पर्सन जिसका इतना क्रिएटिव माइंड हो, उसको जो है आप आगे बढ़ाइए और उसकी Movie को देखिए, उसके क्या दिक्कत है। तो और दूसरा मैटर ये है कि ये लोग क्या करते हैं ना, करियर बर्बाद करने का क्या खेल खेल चलता रहता है। बस मेरा एक सवाल और है सिरन जी, अरिजीत सिंह, विवेक ओबरॉय, रणबीर कपूर, अर्जुन कपूर, इन्होंने तो आत्महत्या नहीं की, इनके भी तो करियर बर्बाद कर दिए गए। यही क्यों कर रहा है बताइए? इतना पढ़ा लिखा आदमी कर रहा है ये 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 जो है टटपूंजे टाइप के जो जो है जिनके अड़तालीस परसेंट मार्क्स आते थे इसके रणबीर कपूर के फेल हो जाता था वो। ऐसे ऐसे लोग बताओ बॉलीवुड के अंदर स्थान पा गए, लेकिन उसका भी करियर, कटरीना कैफ जो है उसके साथ सलमान की गर्लफ्रेंड थी और उसके साथ लिव इन में रहने लगी रणबीर कपूर, चिढ़ गया इस बात से और चिढ़ करके उसकी सारी फिल्में से निकलवा दिया। वो संजू Film भी राजू हिरानी दोस्त था उसका ऋषि कपूर का, इसलिए मिल गई उसको और वो अच्छा खासा बिजनेस कर गई। पाँच सौ नवासी करोड़ रुपए संजू Film ने कमाए थे, तब भी उसे Film नहीं मिल रही है रणबीर कपूर को। ये देखो, ये खेल देखो, इसे क्या कहेंगे बताइए आप। नेपोट नेपोटिज्म जो कर रहे हैं ना, वे खुद भी भुक्तभोगी हैं। ये तो नेपो बच्चा था रणबीर कपूर, तो बताइए वो तो बदतमीज दिल लेके घूम रहा है, उसको तो कहीं कोई मूवीज़ देने के लिए तैयार नहीं है। दूसरा मैटर ये है कि इन लोगों ने तो नहीं किया आत्महत्याएं, और अब ये जो है Sushant Singh Rajput का जो है ना, ये कहीं पे भी कोई ऐसी चीज़ हो जाती है आत्महत्या के केस बनाने की कोशिश करते हैं। अब किसी को क्या पता भाई गला घोट के मार करके ऊपर लटका दिया हो, इसके तो जांच का विषय है, ये तो हम नहीं कर रहे इस बात को, तो क्योंकि हर एंगल से जांच होनी चाहिए, ये तो पता लगना चाहिए ये सारा खेल क्या है। क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट कहती दम घुटने से हुई, दम तो जो है गला ऐसे घुट करके भी दम घुट जाता है, कोई ज़रूरी थोड़ी है कि लटक के ही दम घुटता है। इसमें आपने ये कोई तो इंटरोगेशन का मैटर है। लेकिन इस सारे मामले में देखने में यही आ रहा है कि बॉलीवुड में जो गंदगी फैली हुई है ना, देखो हम अच्छी बात अगर कोई हो रही है हम उसको भी कहेंगे। Salman Khan का हम ये नहीं है सिर्फ आरोप लगाने पे लगे हुए हैं, Salman Khan ने बिग बॉस में इतना ज़बरदस्त काम किया है, इतना फेयर तरीके से उन्होंने बिग बॉस को होस्ट किया है, बेस्ट होस्ट है वो बिग बॉस के। हम कह रहे हैं इस बात को क्योंकि जो सच्चाई हो तो कहनी पड़ेगी ना, सच्चाई छुप नहीं सकती झूठे उसूलों से और खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से। और मैं आज आपको इस देश के लोगों को ये बात कहना चाहता हूँ, आप डरिए मत, एक दिन न्याय मिलेगा। गम की अंधेरी रात में दिल को ना बेकरार कर, सुबह जरूर आएगी, सुबह का इंतजार कर। और रही बात इसकी, कुमार विश्वास जी एक बात कहते हैं कि, कि इस धरती से उस अंबर तक दो ही चीज़ गजब की हैं, एक तो तेरा भोलापन है, एक मेरा दीवानापन। अगर इस देश के लोगों को जो है, जो दीवानापन और भोलापन है ना इस देश के लोगों का, वो एक दिन जिस तरीके से आवाज़ उठा रहा है वो वास्तव में उसको न्याय मिलेगा। लेकिन वो बात अलग है कि न्याय मिलने के लिए हमको प्रेशर खड़ा करना पड़ेगा uddhav thackeray सरकार पर, एनसीपी पर। अब वो बताइए कि अब जांच जांच जो कर रहे हैं उन जांच करने वालों को ही ऐसे सिग्नल दिए जा रहे हैं। सामना में लिख रहे हैं संजय राउत साहब, संजय राउत बड़े कमाल के आदमी हैं, बड़े कोऑर्डिनेटर हैं, मैं यहाँ कह, कहना नहीं चाहता, बड़े हिंदुत्ववादी आदमी हैं। पार्लियामेंट में खड़े होकर के कहते हैं कि जिस स्कूल में अमित शाह तुम पढ़ते हो ना उसके हम हेड मास्टर हैं। अरे भाई तुम तो हेड मास्टर हो भाई। हाँ तो वो Politics से हटके मैं, क्योंकि बॉलीवुड और वो उनका सारा नेक्सस हुआ पड़ा है ना, वो इतना घालमेल हुआ पड़ा है। सेरन जी जब इधर से घुसते हैं तो उधर से निकलते हैं, उधर से घुसते हैं तो उधर से निकलते हैं, वो सारा नेक्सस ज़बरदस्त हुआ पड़ा है। उसमें मैं जाऊँगा तो Politics अगर सही तरीके से हो तो बॉलीवुड के सारे नेक्सस को ओपन करना चाहिए और बॉलीवुड की इंडस्ट्री के अंदर अवार्ड फ़ंक्शंस के अंदर जो होता है, बताए आप, दुबई में हो रहे हैं अवार्ड फ़ंक्शन, कुआलालंपुर में हो रहे हैं, टोरंटो में हो रहे हैं, कहाँ पे हो रहे हैं? मनी लॉन्ड्रिंग होती है दुबई और कुआलालंपुर में, और अंडरवर्ल्ड का बहुत बड़ा नेटवर्क कुआलालंपुर और दुबई के अंदर है, और वहाँ टोरंटो के अंदर भी है। उन जगहों पे ये फ़ंक्शंस होते हैं, आईफा के Film फेयर अवार्ड्स होते हैं। तो हमें ये जानकारी चाहिए कि इनको तय तय कौन करता है। इनको नेपो बच्चों को तीन तीन चार चार अवार्ड डेब्यू Film के लिए मिल रहे हैं। मैं आपको गिन गिन के बता सकता हूँ। अनन्या पांडे को मिला, परिणीति चोपड़ा को मिला, आलिया भट्ट को मिला है, किस किस का बताऊँ मैं आपको, एक एक चीज़ याद कर करके बता सकते हैं मैं आपको, लेकिन यहाँ पे आपका इंटरव्यू लंबा हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बात बता देना चाहता हूँ, काई पो चे जो Film पहली Film थी Sushant Singh Rajput को, उसके लिए उसे कोई अवार्ड नहीं दिया गया। इसका मतलब जो है कोई बाहर से कोई आता है ना और वो स्ट्रगल करके अपना, एक तो इनको इस बात की ईगो हर्ट हो रही थी, एक बंदा टीवी पे काम करता था छोटे पर्दे पर, वो बड़ा बड़ा स्टार बन गया, वो सलमान की गर्लफ्रेंड के साथ में मैं लीड हीरो बन के आ रहा है, सलमान को चिढ़ हो गई, ये क्या यार ये सीरियलों में काम करने वाला हमारी गर्लफ्रेंड के साथ में Movie बना रहा है। तो मतलब ये ईगो भी हर्ट हो रही है उन लोगों की, क्योंकि उनके पास तो पैसा बहुत है ना, 200 करोड़ रुपए तो अकेले बिग बॉस से मिलते हैं, Salman Khan को 60 करोड़ रुपए उसकी फीस है, और उसकी जो है दुबई के अंदर इतनी प्रॉपर्टी है, एक अपार्टमेंट सबसे महँगा अपार्टमेंट Salman Khan ने लिया है वहाँ नीला वन जीरो वन टावर के बराबर में लिया है। तो अब मैं उसमें जाऊंगा तो वो फिर एक नंबर नया टॉपिक हो जाएगा शरण जी, अब इसमें जाने का कोई वो नहीं है। आप जब भी आती रहेंगी तो हम आपसे इस विषय में बात करते रहेंगे।
धन्यवाद सर।